हेलो एवरीवन स्टूडेंट, आज हम specially class twelfth biology chapter number two और इस चैप्टर का नेम है पुष्पी पादपों में लैंगिक प्रजनन, यानी कि sexual reproduction in flowering plants का वीडियो वॉच करने वाले हैं। और इस चैप्टर का वीडियो हम पार्ट वाइज पढ़ने वाले हैं और आज हम स्पेशली part one video study करने वाले हैं। मैं आपको बता दूं कि चैप्टर नंबर वन का वीडियो और चैप्टर नंबर फाइव से लेकर चैप्टर नंबर सिक्सटीन तक का वीडियो अपलोड है और चैप्टर नंबर टू थ्री फोर का वीडियो टॉपिक वाइज अपलोड था और चैप्टर वाइज वीडियो यह अपलोड नहीं था। तो अब हमने यह थिंकिंग किया है कि बच्चों तक चैप्टर वाइज वीडियो भी चैप्टर नंबर टू थ्री फोर का भी अपलोड कर दें। बाकी चैप्टर नंबर फाइव से लेकर चैप्टर नंबर सिक्सटीन तक का टोटल वीडियो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाकर लिंक पर क्लिक करके देख सकते हैं। तो चलिए आज का हम वीडियो स्टार्ट करते हैं। उससे पहले इस चैप्टर का नेम जो है मैं आपको बता दूं, इसका मतलब क्या है, पुष्पी पादपों में लैंगिक प्रजनन, यानी कि जो फूल वाले जितने भी पौधे हैं, यानी कि एंजियोस्पर्मिक प्लांट जिसमें फूल निकलते हैं, उनमें लैंगिक प्रजनन कैसे होता है। तो बहुत मज़ा आने वाला है इस चैप्टर में। तो चलिए हम समझते हैं स्पेशली एनसीईआरटी के माध्यम से कुछ टिप्स समझ लेते हैं, उसके बाद टॉपिक वाइज हम लोग इसको पढ़ेंगे। आप यहाँ देख सकते हैं कि एनसीईआरटी ने बहुत अच्छा सा हेल्प दिया है आपको समझने के लिए। ये क्वेश्चन है स्पेशली पूरा यहाँ से यहाँ तक एक क्वेश्चन दिया है कि क्या हम भाग्यशाली नहीं हैं कि पादप लैंगिक प्रजनक हैं। तो थोड़ा आप बताइए कि आप बहुत भाग्यशाली हो क्या सचमुच? हाँ भाई, आप भाग्य भाग्यशाली हो, हम भी भाग्यशाली हैं कि पौधों में लैंगिक जनन अंग पाए जाते हैं। इससे आपको फ़ायदा क्या है? तो चलिए इसका आंसर देख लेते हैं। असंख्य प्रकार के पुष्प, तो कई प्रकार के पुष्प specially marigold flower, lotus flower, rose flower, China rose flower. तो स्पेशली आप देखते हो इन सब फ्लावर को, तो आप जैसे ही कई कई प्रकार के पौधों में अलग अलग प्रकार के आप जो है पुष्प देखते हो, तो जिन्हें हम या आप आनंद से टकटकी लगा के हम लोग देखते रहते हैं स्पेशली, या फूलों को सूंघते भी हैं तो कितना आनंद आता है। क्यों आता है भाई? क्योंकि वह लैंगिक जनन अंग होता है। स्पेशली अगर लैंगिक जनन अंग नहीं होता है पौधों में तो हम खूबसूरती फूल का कभी नहीं देख पाते और उसका सुगंध भी हम नहीं ले पाते। आगे देखते हैं, जिनकी महक से आप मदहोश हो जाती हैं और उनके भरपूर रंग आदि सभी बातें लैंगिक जनन में, प्रजनन में ये सहायक होती हैं। स्पेशली कोई भी अगर आप पौधा अपने खेतों में उगाते हो या वैसे सजावटी के लिए पौधा उगाते हो तो स्पेशली सब में पुष्प आते हैं। तो इतना सुंदर नज़ारा होता है जब हमारे खेतों में, फसलों में जब फूल निकलते हैं तो कितना सुंदर नज़ारा होता है, आप अंदाज़ा लगा सकते हैं। या आपके घर जो भी सजावटी पौधे हैं उनमें पुष्प निकलते हैं तो कितना सुंदर नज़ारा होता है, आप अंदाज़ा लगा सकते हैं। पुष्प का अस्तित्व मात्र हमारे उपयोग के लिए नहीं है। यही लाइन थोड़ा आप समझिए कि जो पुष्प यानी कि जो फूल है उसका अस्तित्व हमारे उपयोग के लिए केवल नहीं है। सभी पुष्पी पादप में स्पेशली जितने भी फूल वाले जो पौधे हैं उनमें लैंगिक प्रजनन प्रदर्शित है। पुष्पक्रम, पुष्पक्रम का मतलब होता है, मैं आपको बता दूं, जैसे कि आपने मस्टर्ड प्लांट यानी कि सरसों का पौधा देखा होगा। स्पेशली इसमें क्या होता है सरसों के पौधे में कि एक ब्रांच निकलता है और इस ब्रांच पे ढेर सारी क्या है ये सब फ्लावर यहाँ पे ऐसे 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 अरेंज्ड होते हैं, एक ब्रांच पे ऐसे ऐसे फूल अरेंज्ड होते हैं, आपने देखा होगा स्पेशली। तो इसी को हम पुष्पक्रम कहते हैं। क्या कहते हैं स्पेशली? इसे पुष्पक्रम कहते हैं। तो पुष्पक्रम का मतलब थोड़ा समझ लीजिए एक बार और, कि क्रम से इस पर पुष्प लगे हैं, ये एक पुष्प, दो पुष्प, तीन, चार, ऐसे करके ढेर सारे पुष्प क्या हैं लगे हैं एक क्रम से। तो ये पूरा का पूरा ये पुष्पक्रम कहलाता है, जिसपे एक एक कंप्लीट पुष्प लगे हैं। और यह जो पुष्प है यह एक फ्रूट में कन्वर्ट होगा, जिसके अंदर आपको चार, पाँच, छः की संख्या में बीज आपको मिल सकते हैं। पुष्पों तथा पुष्पी अंगों की संरचना में विविधता पर एक दृष्टि डालें तो अनुकूलन की एक व्यापक परिधि को दर्शाते हैं। यानी कि पुष्पक्रमों, पुष्प यानी कि फूल और जो भी पुष्पी उसके पुष्प के जो अंग हैं उसकी संरचना की विविधता पर अगर हम जो भी उसके संरचना में जो अंतर है उस पर अगर हम नज़र डालते हैं, यानी कि पुष्पक्रम आप देख सकते हैं स्पेशली कि एक ब्रांच पे ढेर सारे फूल लगे हुए हैं, पुष्पक्रम हो गया। और जो फूल है और फूल के अंदर अंग हैं, स्पेशली उसका आपका बाह्य दल, दल और उसके नर और मादा जो भी अंग होते हैं स्पेशली उनमें जब आप विविधता डालोगे तो उनके संरचना में जो अंतर, विविधता का मतलब जो अंतर आएगा वह अनुकूल के व्यापक परिधि को दर्शाते हैं। वह अनुकूलन का मतलब होता है कि आ, अपने वातावरण के प्रति ढल जाना, जैसा भी माहौल हो उसके अनुसार उस जीव को ढल जाना ही अनुकूलन कहलाता है, ताकि लैंगिक जनन का अंतिम उत्पाद फल और बीज की की संरचना ये सुनिश्चित हो सके। यानी कि लैंगिक जब जनन होता है फूलों में तो अंत में फल और बीज का निर्माण होता है स्पेशली। आइए थोड़ा हम समझ लेते हैं। आप यहाँ देखेंगे कि इस अध्याय में आकार की, आकार की का मतलब जो आकार है, संरचना तथा पुष्पी पादपों, पुष्पी पादपों का मतलब इसे हम आवृत बीजियों यहाँ पे दिया हुआ है। इसका मतलब आप समझ लीजिए कि फूल वाले पौधे स्पेशली, या आप ये भी कह सकते हो कि वह पौधा जिनके आवृत का मतलब होता है ढका हुआ, आवृत का मतलब ढका हुआ, बीजियों का मतलब बीज, वे बीज जो फल के अंदर ढके होते हैं उन्हें हम आवृत बीजी पौधा कहते हैं। जैसे कि आप एक मैंगो लोगे स्पेशली, तो जब मैंगो को काटोगे तो अंदर उसका बीज होगा, तो स्पेशली वह जो एक भित्ति के अंदर स्पेशली तीन तरह की भित्ति के अंदर उसका बीज होता है, यानी कि ऊपर से तीन भित्तियाँ होती हैं, अंदर बीज होता है, इसका मतलब अंदर वो ढका हुआ है। पपीता आप खोलेंगे तो पपीता के अंदर आपको बीज देखने को मिलेंगे, इसका मतलब फल से ढका हुआ है, बीज का सुरक्षा वो फल देता है स्पेशली। तो इस प्रकार के पौधों को हम आवृत बीजी पौधा कहते हैं। तो ये आपके होंगे एंजियोस्पर्मिक, इसको इंग्लिश में हम कहते हैं स्पेशली। उसके बाद ये लैंगिक जनन के प्रक्रम को हम समझेंगे स्पेशली। चलिए अब हम देखते हैं कि टॉपिक वाइज अब पढ़ने वाले हैं। स्पेशली यहाँ पे हम देख लेते हैं कि इस चैप्टर में हम टॉपिक पढ़ेंगे। पहला टॉपिक होगा कि पुष्प आवृत बीजियों का एक आकर्षक अंग है। ये कैसे आकर्षक अंग है, इसके बारे में हम डिटेल में स्टडी करने वाले हैं। सेकेंड जो टॉपिक हमारा आएगा, निषेचन पूर्व संरचनाएं एवं घटनाएं, यानी कि निषेचन फूलों में जो होता है उससे पहले उनकी संरचना फूल की कैसी होती है और क्या-क्या घटनाएँ होती हैं स्पेशली। फिर उसके बाद तीसरा टॉपिक होगा दोहरा निषेचन किसे कहते हैं, यानी कि द्विनिषेचन या डबल फर्टिलाइजेशन भी इंग्लिश में से कहा जाता है। दो बार निषेचन होता है पौधों में स्पेशली, मानव में तो एक ही बार निषेचन होगा, लेकिन फूलों में दो बार निषेचन होता है। चौथा टॉपिक होगा निषेचन पश्च संरचनाएं एवं घटनाएँ। निषेचन होने के बाद क्या-क्या संरचनाएं बनती हैं और क्या-क्या घटनाएँ होती हैं निषेचन के बाद स्पेशली। अब पांचवा इसमें टॉपिक होगा असंग जनन एवं बहुभ्रूणता स्पेशली। तो चलिए इसका हम पहला टॉपिक आपका ये स्टार्ट करते हैं। पुष्प आवृत बीजियों का एक आकर्षक अंग है। तो चलिए ये टॉपिक स्टार्ट करते हैं। चलिए इसमें हम देखेंगे स्पेशली एनसीईआरटी के माध्यम से कि प्राचीन काल से ही पुष्पों के साथ मानव एक निकट निकटस्थ संबंध रहा है। यानी कि प्राचीन काल से जो मानव है वह स्पेशली पुष्पों से आकर्षित रहा है। वैसे कीड़े भी आकर्षित होते हैं, आपने देखा होगा मधुमक्खियाँ जो होती हैं वे फूलों पे स्पेशली नेक्टर उसका चूसा करती हैं। वैसे तो सदियों से हमारे घरों में स्पेशली या हमारे स्पेशली हम देख सकते हैं कि हम ऑर्नामेंटल पौधा अपने गार्डन में लगाते हैं स्पेशली। तो बहुत पुराना समय से स्पेशली हम कह सकते हैं कि संबंध रहा है। और मानव के लिए पुष्प सौंदर्य विषयक आभूषणात्मक सामाजिक धार्मिक एवं सांस्कृत सांस्कृतिक महत्व की वस्तु रहा है स्पेशली आप समझ सकते हैं। ये मानव द्वारा प्रेम, अनुराग, प्रसन्नता, विषाद एवं शोक आदि की अभिव्यक्ति को यह प्रदर्शित करने के प्रतीक रहे हैं स्पेशली। स्पेशली आप देख सकते हैं कि आ, जो फूल होते हैं ये मानव के सौंदर्य को बढ़ाने के लिए आभूषणात्मक रूप से भी हम देख सकते हैं कि आ, गले में माला फूल का बना के हमने पहन लिया। सामाजिक धार्मिक जगहों पर भी इसका प्रयोग में लाया जाता है और ये हमारे संस्कृति का ये सबसे महत्वपूर्ण ये वस्तु रहा है। मानव द्वारा ये प्रेम में, अनुराग में, प्रसन्नता में, निषाद में, शोक में भी फूलों ये जो होते हैं ये हमारे प्रतीक रहे हैं। कम से कम ऐसे पांच पुष्पों की सूची बनाइए जिनका आभूषणात्मक यानी कि श्रृंगारिक महत्व हो। पांच आप फूलों का सूची बनाइए जिसका हम क्या करते हैं स्पेशली यानी कि श्रृंगार के रूप में उसका महत्व दिया जाता हो तथा जिन्हें घर एवं घर एवं बागीचे में उगाया जाता हो। तो आप पांच उन पुष्पों का नाम भी पता करें स्पेशली जिन्हें आपके परिवार द्वारा सामाजिक एवं सांस्कृतिक उत्सवों के दौरान उपयोग किया जाता हो कि तो स्पेशली ये जितना भी मैंने बताया कि आप पांच ऐसे फूलों का नाम बताइए जो श्रृंगार के रूप में उपयोग किए जाते हैं। फिर पांच ऐसे पुष्प पौधों का नाम बताइए जिनका उपयोग आपके बागीचे में हो रहा हो, उगाया जा रहा हो, या पांच आप ऐसे भी पुष्प का नाम बताइए जिनका संबंध आपके परिवार, सामाजिक और सांस्कृतिक उत्सव के दौरान हो। तो आप इन जो भी पुष्प का जो नाम बताया गया, यानी कि पांच बताया गया स्पेशली कि आपको बताना है, तो आप कमेंट जल्दी से करके कमेंट सेक्शन में आप बताइए इसका जवाब। क्या आपने कभी पुष्पों की खेती या पुष्प पुष्पों की खेती को हम फ्लोरिकल्चर कहते हैं या पुष्प कृषि के बारे में कभी सुना है? इसका क्या तात्पर्य है भाई? तो मैं बता दूं, इसका तात्पर्य यही है कि फ्लोरिकल्चर से आप पुष्प उत्पाद कर सकते हो और आपको पता है कि पुष्पों का कितना महत्व है हमारे जीवन में। स्पेशली कई प्रकार के यानी कि सामाजिक सांस्कृतिक श्रृंगार के रूप में इन स्पेशली तो इन चीज़ों के लिए आप पुष्प का खेती कर सकते हो और उपयोग में लाया जा सकता है या ला सकते हो आप स्पेशली। चलिए अब हम अगला देखते हैं। इसमें एक जीव वैज्ञानिक के लिए पुष्प आकारकीय एवं भौतिकीय यानी कि भ्रूणीय स्पेशली आश्चर्य तथा लैंगिक जनन स्थल है। आपने कक्षा ग्यारह में एक पुष्प के विभिन्न अंगों के बारे में अध्ययन किया है, तो आपने specially chapter number five class eleventh का आपने पढ़ा होगा और उसमें स्पेशली उसका मैंने वीडियो भी अपलोड किया है, आप हमारे चैनल पे जाके पढ़ सकते हैं या उसका लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप उस पर उसका जो है आप चाहो तो दोबारा उसको आप रिपीट करके देख सकते हो। तो पूरा का पूरा जो भी अंग है उनके बारे में आपने स्टडी कर लिया है। आपको चित्र दो दशमलव एक में दिया गया है कि एक प्रारूपी विशिष्ट प्रारूपी पुष्प के विशिष्ट अंगों को पुनः स्मरण कर, करने में आपको सहायता मिल सकती है। चलिए मैं उस पुष्प के बारे में जो भी उसका अंग है समझाऊंगा भी। आगे देखते हैं थोड़ा, क्या आप एक पुष्प के दो अंगों का नाम बता सकते हैं जिनमें लैंगिक जनन विकास के लिए सर्वाधिक महत्वपूर्ण वाली दो इकाइयाँ होती हैं? जल्दी से कमेंट करके बताइए। चलिए अगर नहीं पता है तो आइए हम आपको बताते हैं, पता है तो बहुत अच्छी बात है। चलिए अब इसका डायग्राम हम देख लेते हैं पुष्प का। स्पेशली होता क्या है कि ये पूरा का पूरा आपका ये पुष्प का ये डायग्राम है। स्पेशली हम देखेंगे कि।
फूल को जब आप हाथ में लोगे तो आपको एक पंखुड़ियाँ दिखाई देंगी जो हरे रंग की होती हैं, जो ये रंग बिरंगी पंखुड़ियों को पकड़े होती हैं। तो इनकी संख्या पाँच हो सकती है, आठ हो सकती है, या उससे कम तीन भी हो सकती है स्पेशली। तो ये जो हैं हरे वाले, इसको हम बाह्य दल या इसे हम सेपल कहते हैं। स्पेशली बाह्य दल या सेपल कहा जाता है। फिर उसके अंदर एक रंग बिरंगी पंखुड़ियाँ नारंगी रंग की, गुलाबी रंग की या और भी कलर में हो सकती हैं, ये होती हैं। इसको हम स्पेशली, इसका जो नाम है ये आपका कोरोला कहलाती हैं। क्या कहलाती हैं ये? स्पेशली कोरोला कहलाती हैं। स्पेशली आप देख सकते हैं ये पंखुड़ियाँ, ये यहाँ पे ये जो नाम दिया है ये गड़बड़ दे दिया है स्पेशली। ये जो पंखुड़ियाँ जो है ना, ये पंखुड़ियाँ ये हैं, ये पंखुड़ियाँ हैं। ये जो परागकोश जो दिखा रहा है यहाँ पंखुड़ी को ये यहाँ पे ला के कर दिया है स्पेशली। थोड़ा आप डायग्राम में देख सकते हैं, ये पंखुड़ी को यहाँ पे कर दिया है, लेकिन ये इसकी जगह पे ये परागकोश होना चाहिए और परागकोश की जगह पे पंखुड़ी होना चाहिए, ऐसे होना चाहिए। ये थोड़ा रॉन्ग कर दिया है स्पेशली। फिर हम थोड़ा इसको कर देते हैं, ये पंखुड़ी है और ये पूरा का पूरा भी ये परागकोश है। अब आपको समझ में आ रहा होगा। तो ये जो ये है ये पंखुड़ियाँ, इस इसको हम पेटल कहते हैं या इसे हम दल कहते हैं। तो हम लोग लिख देते हैं P E T A L, ये पेटल हो गया। अब आप समझ गए होंगे पेटल और सेपल के बारे में। ये आपका बाह्य दल और ये दल या पंखुड़ी के नाम से भी जाना जाता है। अब हमने क्वेश्चन में देखा था कि दो सहायक लैंगिक जनन का अंग, तो दो सहायक अंग में आप देख रहे हैं ये स्पेशली आप देख रहे हैं ये जो है आपका यह परागकोश है। क्या है ये? परागकोश है। ये सब नर वाले भाग होते हैं, राइट्स। और स्पेशली थोड़ा हम आपको याद दिला दें, आपने कक्षा ग्यारह के चैप्टर नंबर पाँच में पढ़ा होगा कि सेपल के समूह को हम कैलिक्स कहते हैं और पेटल के समूह को हम कोरोला कहते हैं। और ये परागकोश आप देख रहे हैं, परागकोश में एक तंतु है स्पेशली, इसके हम समूह को एंडोनोसियम कहते हैं और ये से रिप्रेजेंट करते हैं। और ये जो भाग देख रहे हैं आप मादा वाला, ये आपका गाइनोसियम है जिसे हम किस जी से रिप्रेजेंट करते हैं। लेकिन ये मादा वाला भाग तीन भाग में ये बटा होता है। सबसे ऊपर जो टिप वाला आप देख रहे हैं ऐसा कुछ स्ट्रक्चर, इसे हम वर्तिकाग्र कहते हैं। और वर्तिकाग्र एक पाइप से, एक लंबा सा पाइप होता है, इसे हम वर्तिका कहते हैं। अब ये जो वर्तिका है नीचे जाकर एक अंडाशय में, यानी कि ये अंडाशय से कनेक्ट करता है, ये स्पेशली ये अंडाशय से जुड़ा होता है। तो ये आपका अंडाशय है यानी कि ओवरी, ये यही फल है आपका स्पेशली।
जब पॉलिनेशन होगा, होता क्या है कि जब हवाएं चलेंगी तो ये जो परागकोश हैं इसमें ढेर सारे छोटे-छोटे पॉलन ग्रेन होते हैं। स्पेशली क्या होते हैं, ऐसे ऐसे पॉलन ग्रेन होते हैं। स्पेशली आप यहाँ देख सकते हैं कण, थोड़ा हम इसका स्ट्रक्चर भी बना दें आपको। पॉलन ग्रेन का स्ट्रक्चर कुछ स्पेशली इस तरह का हो सकता है। ये आपका ये पॉलन ग्रेन इसमें एक केंद्रक बना दिया। अब इसके दो बाहर के लेयर होते हैं, स्पेशली हम बना दें इसका दो लेयर। स्पेशली आप देख सकते हो एक लेयर हो गया। अब ये सेकंड लेयर हम यहाँ बना देते हैं। तो ये जो ये आपका जो लेयर है जिसे हम एक्जाइन कहते हैं, ये आपका जो लेयर है बाहरी, ये एक्जाइन या इसे हम बाहर चोल, और ये अंदर वाला जो लेयर देख रहे हैं ये वाला लेयर जो है ये इंटाइन कहलाता है या अंतःचोल, या इंटाइन या अंतःचोल। और बीच में ये क्या है, ये न्यूक्लियस यानी कि केंद्रक है। ये आपका रहा एक पॉलन ग्रेन का स्ट्रक्चर स्पेशली। अब ये जो पॉलन ग्रेन होते हैं ये हवा के द्वारा या हम कह सकते हैं या कीड़ों के द्वारा ये क्या होते हैं, एक फूल से दूसरे फूल पर ट्रांसफ़र होते हैं, जिसे हम परपरागण कहते हैं, या कुछ फूलों में स्वपरागण होता है। तो इससे ये पॉलन ग्रेन ढेर सारे इसमें इसके परागकोश में ये होते हैं। स्पेशली आप देखेंगे परागकोश में आपको दो यहाँ पे खंड में विभाजित दिख रहा होगा, लेकिन दो खंड जो होते हैं ये चार, दो में एक एक और होते हैं, चार खंडों में चार इसमें कोष्ठ होते हैं, दो पालियाँ होती हैं, चार कोष्ठ होते हैं। आप देख सकते हैं इसमें चार कोष्ठ है। स्पेशल थोड़ा हम इसे जूम करेंगे। ये आपका पॉलन ग्रेन है, आपको दो ये पाली में दिख रहा होगा। स्पेशली थोड़ा और इसको हम जूम करने का प्रयास करेंगे। ये पाली एक और ये दो पालियों में क्या है, विभक्त है, लेकिन इसी पाली के अंदर एक और एक और ये पाली है, फिर इसी के अंदर एक और ये, इसके पीछे एक और होगा, यानी कि चार कोष्ठ होते हैं जिसमें ढेर सारे पॉलन ग्रेन भरे होते हैं। यही पॉलन ग्रेन आपने स्ट्रक्चर यहाँ पे स्पेशली समझ लिया। ये आपका पॉलन ग्रेन का स्ट्रक्चर है। अब ये क्या होगा, यह जाएगा इसके वर्तिकाग्र पे अटैच होगा, ये पॉलन ग्रेन अटैच होगा। अब इसके वर्तिकाग्र पे क्या करेगा ये, अब ये जर्मिनेट करेगा, जर्मिनेट करके नीचे जाएगा अंडाशय तक, और अंडाशय में ढेर सारे छोटे-छोटे क्या होते हैं, अंड होते हैं या ओव्यूल्स होते हैं, उसे जाके फ्यूजन करता है और निषेचन की प्रक्रिया संपूर्ण होती है। अब चलिए देख लेते हैं कि निषेचन से पहले क्या-क्या घटनाएँ फूल के अंदर होती हैं। निषेचन पूर्व संरचना और घटना के बारे में समझ लेते हैं।
अब हम यहाँ समझेंगे कि पादप में वास्तविक रूप से पुष्प विकसित होने से पूर्व यह, यह तय हो जाता है कि पादप में पुष्प आने वाले हैं। अच्छा, आप बताइए कि जब आप आपने मैंगो का पौधा देखा होगा, जब स्पेशली फरवरी या मार्च में जब फूल आने लगता है, या आपको पहले ही पता चल जाता है कि इसमें फूल आने वाला है, स्पेशली फ्लावर होने वाला है, और सचमुच में फ्लावरिंग उसमें आ ही जाता है। अनेकों हार्मोनल तथा संरचनात्मक परिवर्तन की शुरुआत होने लगती है। आप पौधा देख के बता सकते हो कि उसमें पुष्प आने वाला है, क्योंकि उसमें ढेर सारे आपको बदलाव देखने को मिलते हैं। स्पेशली उसमें कई प्रकार के हार्मोन और उसकी जो संरचना है उसमें क्या होने लगता है, परिवर्तन होने लगता है और उसमें पुष्प आ जाता है। या आप सरसों का पौधा ही देखोगे, जैसे ही वो बड़ा होगा तो उसमें आपको कलियाँ निकलनी शुरू होंगी, आप देख सकते हो उसमें फिर ब्रांच शाखाएं बनेंगी। अब उन शाखाओं में ही कुछ और कली टाइप का आपको दिखेगा, वो फूल धीरे धीरे बनने लगेगा स्पेशली, जिसके फलस्वरूप पुष्पीय आघात फ्लोरल प्राइमोर्डियम के मध्य विभेदन एवं अग्रिमिक विकास ये शुरू होने लगता है। पुष्पक्रम की रचना होती है। पुष्पक्रम का मतलब वही कि एक जो है कि ब्रांच पे ढेर सारे क्रम से पुष्प लगे हुए लगे हुए हैं स्पेशली, जो पुष्प कलिकाएं और बाद में पुष्प को ये धारण करता है। एक चीज़ मैं और आपको बता दूं कि जो मेरीगोल्ड जो पुष्प है, यानी कि जो गेंदा का जो पुष्प होता है, उसके वह पूरा का पूरा पुष्पक्रम है, वो एक पुष्प नहीं है, उसके अंदर ढेर सारे एक एक पुष्प लगे होते हैं। स्पेशली पुष्प में नर एवं मादा संरचनाएं पुमंग तथा जयांग ये होती हैं। स्पेशली नर जो है इसे हम पुमंग कहते हैं, मादा को हम जयांग कहते हैं। यानी कि ये एंड्रोनोसियम जिसे हम ए से रिप्रेजेंट करेंगे, और जयांग का मतलब गाइनोसियम फीमेल वाला है जिसे हम जी से रिप्रेजेंट करेंगे। पुमंग और जयांग ये विकसित रहती हैं। आप ये, ये याद करें कि पुमंगों से भरपूर पुंकेसरों का गोला एक चक्कर नर जनन अंग तथा जयांग यानी कि जो मादा वाला है वो मादा यानी कि स्त्री जनन अंग प्रतिनिधित्व ये करता है। पुमंग जो है वह पुंकेसर यानी कि ये नर भाग को रिप्रेजेंट करते हैं, जयांग यानी कि ये स्त्री भाग यानी कि मादा भाग को ये प्रतिनिधित्व या रिप्रेजेंट करते हैं। अब इसमें टॉपिक है स्पेशली दूसरा जो आपका टॉपिक था उसका इसमें पहला टॉपिक है, इसका टाइप है स्पेशली 2.2 का ये टॉपिक है पुंकेसर लघु बीजाणुधानी तथा परागकण का ये हम ये टॉपिक पढ़ने वाले हैं। चलिए इसको हम समझ लेते हैं कि पुंकेसर के दो भागों में, स्पेशली पुंकेसर के दो भागों में जो पुंकेसर होता है वो दो भागों में बटा होता है। इसमें लंबा एवं पतला डंठल तंतु जिसे हम फिलामेंट कहते हैं तथा अंतिम सिरा द्विपालिक संरचना परागकोश कहलाता है। तंतु का शिरस्थ छोर पुष्प के पुष्पासन या पुष्पदल से जुड़ा होता है स्पेशली। चलिए हम इसको समझाएंगे बिल्कुल डिटेल में, आप ना घबराएं। पुंकेसरों की संख्या एवं लंबाई विभिन्न प्रजातियों के पुष्प विभिन्न होती है। अगर आप 10 पुष्पों प्रत्येक भिन्न भिन्न प्रजाति की हों में से एक पुंकेसर एकत्र करें और उन्हें स्लाइड पर रखें तो आपको देखने को मिलेगा कि उनकी आकार बहुत जो है कि भिन्न है, जो प्रकृति में विद्यमान है। एक विच्छेदन सूक्ष्मदर्शी से प्रत्येक पुंकेसर का सावधानीपूर्वक अवलोकन आप चित्र के माध्यम से जो है कि कर सकते हैं स्पेशली। या विभिन्न पुष्पों के परागकोशों से जुड़ाव एवं आकार के बारे में आप जो है कि समझ सकते हैं। चलिए हम समझाते हैं। ये आपका ये पुंकेसर है, ये पूरा का पूरा ये भाग पुंकेसर है। पुंकेसर में क्या होता है कि एक परागकोश होता है और एक तंतु होता है। ये जो तंतु आप देख रहे हैं यह जाकर यह पुष्पासन से जुड़ा होता है। पुष्प में जो पुष्पासन होता है उससे जुड़ा होता है। आइए इसको हम यहाँ पे पुष्प में समझ लेते हैं। आप देख रहे हैं ये जो है आपका पुंकेसर, ये जाकर ये पुष्प की पुष्पासन से जुड़ा हुआ है, ये ऐसे कुछ जुड़ा हुआ है स्पेशली आप देख सकते हैं। तो इनकी जो लंबाई है ना ये छोटी बड़ी हो सकती है। अगर 10 प्रकार के अगर आप पुष्प लेते हैं अलग अलग जाति का हो तो उनमें तंतु की लंबाई आपको जो है कि सब अलग अलग देखने को मिलेगी। स्पेशली इसे तोड़ के स्लाइड पर रखेंगे 10 अलग अलग जाति के पुष्प को तो सब में लंबाई आपको अलग अलग देखने को मिलेगा और ये परागकोश की साइज भी अलग अलग देखने को मिलेगा स्पेशली। चलिए अब होता क्या है थोड़ा हम समझ लेते हैं इसको स्पेशली कि एक जो आवृत्ति बीजी जो भी पुष्प हैं उनके जो परागकोश होते हैं वह द्विपालित होते हैं और प्रत्येक द्विपाल में जो है कि दो कोष्ठ होते हैं, यानी कि ये दो कोष्ठ होते हैं अर्थात ये द्विकोष्ठी होते हैं। चलिए इसको हम समझा देते हैं आपको बिल्कुल स्पष्ट तरीके से आप देख सकते हैं कि ये जो परागकोश है स्पेशली ये इसमें दो खंड आपको देखने को मिल रहा है, एक और ये दो स्पेशली। अब इन खंडों को जब हम ऐसे सेक्शन कट करेंगे तो हम देखेंगे कि स्पेशली बाहर से भी दिख रहा है, ये जो एक खंड है ना, इसमें भी एक और ये दो खंड देखने को मिल रहा है। आइए थोड़ा हम इसका सेक्शन कट करेंगे तो यहाँ पे ये जो आपने यहाँ पे देखा कि दीपाली होते हैं, दीपाली में कोष्ठ होते हैं, यानी कि ये पूरा का पूरा एक पाली हो गया, ये पाली दो पाली में है। अब इन दोनों पालियों में क्या है कि इस एक पाली में, प्रत्येक पाली में दो, एक और दो, एक और दो, दो क्या है, ये कोष्ठ हैं। आप थोड़ा इस तरह समझें, ये ये लाइन हो गया, ये दो तीन चार, चार इसमें कोष्ठ हैं। स्पेशली आप अब समझ गए होंगे कि इन्हीं कोष्ठों के अंदर ढेर सारे ये जो है कि परागकण, ये ठसाठस, ये गोल गोल जो दिख रहे हैं आपको, ये परागकण ठसाठस इसमें भरे होते हैं। और ये जो आपको दिख रहा है, ये जो पाइप है, ये लाइन ऑफ डेहिसेंस ये कहलाता है। अब थोड़ा हम देखेंगे यहाँ पे कि प्रायः स्पेशली अगर हम इसका लंबवत खांच काटें तो ये दोनों कोष्ठों से ये आपको गुजरता हुआ लंबवत देखने को मिलेगा। आइए थोड़ा पराग कोश के बारे में समझें। इसका हम अनुप्रस्थ काट भी काट के देखेंगे। विभिन्न प्रकार के ऊतक और अनेक जो है कि संयोजन को हम समझेंगे। एक परागकोश की द्विपाली प्रकृति परागकोश के अनुप्रस्थ काट में बहुत ही पृथक सुव्यक्त होती है। स्पेशली हम देखेंगे कि परागकोश एक चार दिशीय संरचना होती है, जिसे चार कोने या लघु बीजाणुधानी समाहित होते हैं, जो प्रत्येक पाली में दो दो होती हैं। एक पाली में दो दो हमने खंड देखा था। यह लघु बीजाणुधानी आगे विकसित होकर परागपुटी यानी कि पोलेपन सेक्स ये बना बन जाती है। यह लंबवत एक परागकोश की लंबाई तक विस्तृत होते हैं और इसमें परागकोश क्या होते हैं, ये ठसाठस भरे होते हैं। वही चीज़ जो अभी मैंने बताया कि ये जो है ना, ये लंब, ये जो पाइप है, ये वाला जो है, ये जो इसमें दो दो, प्रत्येक पाली में दो दो एक, ये दो कोष्ठ ये बना रहे हैं। कुछ ऐसे करके आप देख पा रहे हैं, कुछ ऐसे ऐसे करके दो कोष्ठ आपको देखने को मिल रहा है। थोड़ा हम एक बार और उसको थोड़ा सुंदर से बनाएंगे कि एक पाली पूरी की पूरी ये हो गई, फिर यहीं पे अरेंज होती है दूसरी पाली। अब इन दोनों पाली में एक, प्रत्येक पाली में दो दो ये कोष्ठ होते हैं, ये चार हो गए। वही चीज़ यहाँ पे, यहाँ पे ऐसे ऐसे दिया हुआ है स्पेशली। इसमें परागकोश, परागकोश के अंदर परागकण भरे हुए हैं ठसाठस।
अब लघु बीजाणुधानी यानी कि मेल वाला जो है इसकी संरचना को समझने का हम प्रयास करेंगे। करेंगे क्या कि एक अनुप्रस्थ काट में एक प्ररूपी लघु बीजाणुधानी बहु रूपरेखा में गोलाई में ये प्रकट होती है, यानी कि गोलाई में ये प्रकट हो रही है। कुछ ऐसे अभी हमने देखा था ना, ऐसे ऐसे ये लघु बीजाणुधानी गोलाई में प्रकट हो रही थी। यह समानतः चार भित्ति परतों से ये आवृत होती है। इसमें चार प्रकार की परतें होती हैं, अभी हम इसका डायग्राम भी समझाएंगे। पहला होता है एपिडर्मिस जिसे हम बाह्य त्वचा, दूसरा होता है एंडोडर्मिस जिसे हम अंत अंतःस्थिसियम कहते हैं, और जो बीच में एक होता है जिसे हम मध्य परत तथा बाहर की ओर टेपिटम की तीन परतें ये संरक्षित प्रक्रिया ये के रूप में ये कार्य करती हैं तथा परागकोश के संपुटन में मदद कर परागकण अवमुक्त करती हैं। ये होता क्या है कि परागकोश को ये, ये परागकोश फट जाते हैं जिसमें परागकण क्या होते हैं, बाहर निकलते हैं, इसके लिए मदद करती है। कौन? ये टेपिटम वाली। इसकी सबसे आंतरिक परत टेपिटम होती है, यानी कि ये जो, जो भी त्वचा है ये सब फट जाते हैं और जब संपुटन फटेगा तो परागकोश बाहर निकल जाएंगे। इसके सबसे अंदर वाली जो है वो टेपिटम है, यह विकासशील परागकणों को पोषण देती है। तो थोड़ा हम अभी हमको आपको डायग्राम के माध्यम से समझाने वाले हैं, आप बिल्कुल ना घबराएं, एक एक शब्द को समझें। हमारा बस मतलब यही है कि आपको एक एक शब्द समझाया जाए और सबसे पहले थ्योरी, उसके बाद आप डायग्राम समझें। टेपिटम की कोशिकाएं सघन जीवद्रव्य जिसमें ज़्यादा यानी कि गाढ़ा साइटोप्लाज्म पाया जाता है और समानतः टेपिटम तो जो होती हैं वो परागकण को पोषण देती है स्पेशली, तो इसमें साइटोप्लाज्म ज़्यादा गाढ़ा होता है यानी कि ज़्यादा गाढ़ा होता है। समानतः एक से अधिक इसमें होता क्या है कि स्पेशली इसमें एक से अधिक केंद्रकों से ये युक्त होती है। क्या आप सोच सकते हैं कि किस प्रकार की एक टेपिटल कोशिका द्विकेंद्रीय बन सकती है? चलिए अब सब कुछ छोड़ के हम डायग्राम को ही समझते हैं। स्पेशली अब हम करेंगे क्या कि जब हम आ, इसको हम इसका सेक्शन जब कट करते हैं एक परागकोश का, तो ये जो स्ट्रक्चर देखने को मिल रहा है इसी को हम बिल्कुल आपको यहाँ पे दिखाने का प्रयास करेंगे। स्पेशली आप देख सकते हैं कि इनका ये जो काटा गया है इस सेक्शन, तो एक दो तीन चार ये कोष्ठ आपको देखने को मिल रहा है। अब इनमें टिश्यू हैं यानी कि कोशिकाएँ हैं, कैसे हैं हम देखेंगे कि सबसे स्पेशली जो है कि बाहर ये जो परागकोश है त्वचा द्वारा ढका होता है। स्पेशली आप देख सकते हैं ये जो बाहर है ये अंतस्थ त्वचना ये आप देख सकते हैं। फिर उसके बाद उसके अंदर का एक जो लेयर होता है अंतःस्थिसियम ये कहलाता है। फिर उसके अंदर आपको ये जो लेयर देखने को मिलेगा ये टेपिटम कहलाता है। अब उसमें बीजाणु जनन ये ऊतक है स्पेशली। अब ये जो है ये मध्य परत है। अब आप इन्हीं चीज़ को बिल्कुल आप एक एक कोशिका का जो भी लेयर है परत है उसको आप यहाँ समझें, आप कंफ्यूजन नहीं हो सकते हैं, बिल्कुल आप सिंपल तरीके से यहाँ पे समझ सकते हैं। चलिए थोड़ा इसको हम छोटा कर देते हैं। आप देखते हैं कि सबसे बाहर का ये जो परत आप देख रहे हो एक एक कोशिका का, ये अंत अस्थ त्वचा ये बाहरा बाहरी लेयर है। फिर उसके अंदर एक और जो है उसे उसके अंदर का जो सेकंड ये जो लेयर है ये लेयर ये अंतस्थिसियम ये लेयर कहलाता है और बाहरी जो लेयर है अंतस्थ त्वचा कहलाता है। फिर उसके अंदर एक और लेयर होता है जिसे हम मध्य परत कहते हैं, ये मध्य परत वाला लेयर हो गया। फिर उसके अंदर ये टेपिटम ये पाया जाता है और इसी के अंदर लघु बीजाणु मात्र कोशिका होती हैं और इसी में परागकणों का निर्माण होता है। ढेर सारी ये केंद्रक आप देख रहे हैं ना, ये सब जो केंद्रक हैं स्पेशली ये सब केंद्रक का लघु बीजाणु मात्र कोशिका कहते हैं। अब यही केंद्रक का विभाजन यहाँ पे होगा और यही जो केंद्रक होंगे ये पालन ग्रेन में कन्वर्ट होंगे। अब इन्हीं लघु बीजाणु जो भी हैं इनको पोषण ये टेपिटम वाली कोशिकाएँ देती हैं। अब इसमें आप देखिए कि ये पूरा का पूरा जो ये स्ट्रक्चर है इसी स्ट्रक्चर को मैच्योर करके यहाँ पे दिखाया गया है और इसमें ढेर सारे क्या हैं ये परागकण भरे हुए हैं। ये परागकण क्या है भरे हुए हैं, आप देख सकते हैं ढेर सारे। जब ये पूरा का पूरा परागकोश फटेगा तो ये परागकण क्या होंगे बाहर आ जाएँगे और यही परागकण स्पेशली जो है कि पुष्प के मादा भाग पे चले जाएँगे और निषेचन की प्रक्रिया पूर्ण हो जाएगी।
अब ये बनते कैसे हैं लघु बीजाणुधानी स्पेशली, आइए देखते हैं। जब एक पराग कोशिका अपरिपक्व होता है, जो पराग कोशिक जो है, पराग कोश जो है स्पेशली ये जो आपने देखा था ना पराग कोश, ये पराग कोश जो आपने देखा था स्पेशली एक पराग कोश जब अपरिपक्व होता है यानी कि मेल वाला जो भाग है, तो तब घने समृद्ध सजातीय कोशिकाओं का समूह जिन्हें हम बीजाणु जनक ऊतक कहते हैं, लघु बीजाणुधानी में केंद्र में ये स्थित होता है। अब ये जो लघु बीजाणुधानी है इनका जनन कैसे होगा, लघु बीजाणु जनन समझ लेते हैं। जैसे जैसे परागकोश विकसित होते हैं तो बीजाणु जन ऊतकों की कोशिकाएं अर्धसूत्री विभाजन द्वारा बीजाणु चार चार बनती हैं, यानी कि चतुष्टीय कोशिकाओं की सूत्र गुणता क्या होती है। तो मैं आपको बता दूं कि जो चार कोशिकाएं बनती हैं, आपने क्लास अलेवेंथ में पढ़ लिया था अर्धसूत्री विभाजन। तो अर्धसूत्री विभाजन वहाँ होता है जहाँ पर सेक्स कोशिकाएं जो होती हैं वो डेवलप होती हैं, जहाँ पे युग्मक बनते हैं स्पेशली। तो एक जो कोशिका होती है वह कोशिका चार भागों में क्या हो जाती है, ये बट जाती है, जिसमें पेरेंट कोशिका के गुणसूत्र के आधे गुणसूत्र इनके जो युग्मक बनते हैं इनके मातृ कोशिका से जन, अ, सं, जो संतत कोशिका है उसमें आधे ही गुणसूत्र रह जाते हैं स्पेशली। तो ये जितना भी आप केंद्रक देख रहे थे ना, ये सब स्पेशली ये डिवाइड होकर और ये क्या बनाएंगे, स्पेशली ये हैप्लॉइड सेल सब बन जाते हैं। जैसे जैसे बीजाणु जनन ऊतक की प्रत्येक कोशिका एक लघु बीजाणु चार चतुष्ट यानी कि चार की वृद्धि करने में सक्षम होती है, तो प्रत्येक कोशिका एक सक्षम परागकण मातृ कोशिका बन जाती है। आप यहाँ पे देखिए कि प्रत्येक जो लघु बीजाणु मात्र जो कोशिका है ये क्या करेगा कि ये अर्धसूत्री विभाजन करेगा। एक कोशिका अर्धसूत्री विभाजन करेगा तो अर्धसूत्री विभाजन से चार कोशिकाएं बनेंगी। ये चारों जो कोशिकाएं हैं यही पालन ग्रेन के रूप में यही प्रदर्शित होंगे, जिसमें जो गुणसूत्र हैं उनकी संख्या जो आधी हो जाती है।
अगर हम मान लेते हैं कि इसमें इसका जो ये लघु बीजाणुधानी में अगर 24 गुणसूत्र वाला ये कोशिका है तो अगर इनसे अर्धसूत्री विभाजन होगा चार बनेंगे तो ये कितने हो जाएंगे, बारह बारह जोड़ी गुणसूत्र वाले ये स्पेशली ये हो जाएंगे, आधे नंबर जाएंगे। जैसे कि ह्यूमन में छियालीस गुणसूत्र होते हैं, लेकिन वही जो स्पर्म बनता है मेल बॉडी में और जो ओवा बनते ओवा बनती है फीमेल बॉडी में, तो उनमें भी अर्धसूत्री विभाजन द्वारा एक से चार चार कोशिकाएं बनती हैं, तो उनमें तेईस तेईस जोड़ी के रूप में आधे क्रोमोसोम यानी कि गुणसूत्र रह जाते हैं। वही चीज़ यहाँ पे है स्पेशली, आप समझ सकते हैं सिंपल तरीके से। एक पराग मात्र कोशिका से अर्धसूत्री विभाजन द्वारा लघु बीजाणु के निर्माण की प्रक्रिया को लघु बीजाणुधानी कहते हैं। यानी कि एक पराग मात्र कोशिका से जो अर्धसूत्री विभाजन हो रहा है उसके द्वारा जो लघु बीजाणु का निर्माण यानी कि पालन ग्रेन का निर्माण यानी कि परागकण का निर्माण जो की जो प्रक्रिया हो रही है वही लघु बीजाणुधानी कहलाती है। जैसे कि लघु बीजाणु रचना के समय चार कोशिकाओं के समूह में व्यवस्थित होते हैं, जिन्हें लघु बीजाणुधानी चतुष्टीय या चतुष्टक कहते हैं। जैसे ही परागकोश परिपक्व एवं स्फुरित होता है स्पेशली, तब लघु बीजाणु जो होते हैं एक दूसरे से क्या होते हैं, विगलित बिगल हो जाते हैं, यानी कि दूर हटने लगते हैं स्पेशली, और परि परागकणों के रूप में धीरे धीरे क्या हो जाते हैं, ये ये विकसित हो जाते हैं परागकण के रूप में। ये आपका परागकण है। प्रत्येक लघु बीजाणुधानी के अंदर कई हजार लघु बीजाणु और परागकण ये जो होते हैं निर्मित होते हैं। लघु बीजाणु ही जो होते हैं ये परागकण में क्या हो जाते हैं, विकसित हो जाते हैं। परागकण जो परागकोश के स्फुटन के, के साथ ये बाहर मुक्त हो जाते हैं। स्फुटन का मतलब होता है कि परागकोश का फटना, स्फुटन का मतलब फटना, किसका, परागकोश का, जिसके चलते परागकण हो क्या होंगे, ये मुक्त हो जाएंगे। अब हम देख लेते हैं परागकण का स्ट्रक्चर स्पेशली। तो आइए थोड़ा हम समझा देते हैं इसको बिल्कुल डिटेल में। आप देख सकते हैं कि ये कई प्रकार के परागकण हैं, ये सब परागकण हैं जिसको इलेक्ट्रॉन सूक्ष्मदर्शी के द्वारा ये रिप्रेजेंट करके यहाँ पे दिखाया गया है, वो भी कलरफुल दिखाया गया आपको। तो आप देख सकते हैं अलग-अलग पुष्प में अलग-अलग साइज के परागकण विकसित होते हैं। हम ये नहीं कह सकते हैं कि एक ही जैसे परागकण सभी पुष्प में पाए जाते हैं। तो आप देख सकते हैं इस यह परागकण, ये परागकण, ये परागकण, ये परागकण, ये परागकण, सबकी संरचना क्या है, अलग है।
तो इनके ऊपर कांटे जैसी संरचना ये जो दिख रही है, कांटे जैसी, ये आपका बाह्यचोल और ये पूरा का पूरा जो गोलक है वह अंतःचोल और उसके अंदर केंद्रक है। आप यहाँ पे देखें, ये बाह्यचोल, ये जो लाइन बाह्यचोल, सेकेंड वाली लाइन जो है कि अंतःचोल, और इसी के अंदर क्या है, ये केंद्रक है और इसी में साइटोप्लाज्म है ये सब। अब एक इसमें रसधानी पाई जाती है। आपको पता है कि पौधों की कोशिकाओं में रसधानी होती है, फूला सा भाग होता है जिसमें कुछ विटामिन्स भरे होते हैं स्पेशली। अब ये केंद्रक है स्पेशली। अब मैं आपको बता दूं कि इसमें होता क्या है कि आ, जो केंद्रक होते हैं ये केंद्रक विभाजित हो जाते हैं धीरे धीरे। ये जो केंद्रक है ना परागकण में, ये जो केंद्रक हैं, ये केंद्रक ये विभाजित होता है, दो केंद्रक में बढ़ता है। आप देखेंगे यहाँ पे ये केंद्रक का विभाजन हो रहा है बीच में, ये आप देख सकते हैं कि इसमें मेटाफेज अवस्था दिख रही है, मध्यावस्था, जिसके चलते केंद्रक का विभाजन हो रहा है। जब ये केंद्रक का विभाजन होगा तो दो तरह का केंद्रक बन जाएगा, एक कायिक केंद्रक और एक जननी केंद्रक। जो कायिक केंद्रक हैं, जैसे ही ये परागकण अटैच होता है आ, जो है कि मादा भाग पर, तो वहाँ पर ये जो जनन जो आ, जो कायिक केंद्रक है ये एक पालन ट्यूब बनाएगा, जो वर्तिका वर्तिकाग्र के अंदर जो है कि जगह रास्ता ढूंढते हुए जाकर और अंडाशय के अंदर जो ओव्यूल्स लगे होते हैं, अंड लगे होते हैं, उससे जुड़ जाता है। और ये जनन जो केंद्रक है ये भी दो भागों में बैठकर और जाता है और इसी पालन ट्यूब की मदद के द्वारा ये जो रास्ता है जाकर मादा भाग से फ्यूजन करता है, दो बार फ्यूजन करता है, जिसके चलते दोहरा निषेचन की प्रक्रिया संपूर्ण होती है। तो आप परागकण के बारे में भी समझ गए कि जो परागकण का जो रंग है, रूप है, सब बनावट क्या है, सब अलग अलग पुष्प में अलग अलग प्रकार के होते हैं। अब इनका जो व्यास कितना होता है तो 25 से 20 माइक्रोमीटर होता है। और इसमें दो तरह के जो है कि लेयर होते हैं, बाह्य चोल और अंतःचोल। ये बाह्य चोल है और ये अंतःचोल है स्पेशली। अब ये पूरा का पूरा आप समझ गए, ये अंतःचोल, वही चीज़ मैंने सारा चीज़ डायग्राम के माध्यम से आपको बता दिया। और इसमें दो तरह के जो है कि केंद्रक बनते हैं, ये कायिक केंद्रक और ये जननी केंद्रक। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि ये आपका कायिक केंद्रक है जो पालन ट्यूब बनाएगा, जननी केंद्रक ही दो भागों में बट के दो नर युग्मक बनता है, ये यही आपका दो नर युग्मक दो बनेगा जो पालन ट्यूब की मदद से जाएगा और मादा भाग से जुड़ेगा। अब एक चीज़ और हम आपको बता दें कि जो परागकण जो होते हैं स्पेशली आपको कुछ मार्केट में, चलिए इसको थोड़ा हम बता देते हैं कि जो परागकण होते हैं वो पोषण से भरपूर होते हैं। उससे पहले एक चीज़ और हम आपको बता दें कि स्पेशली हम देखेंगे कि अनेक प्रजातियों के परागकण कुछ लोगों में गंभीर एलर्जियों, श्वसनी वेदना पैदा करते हैं। एलर्जी का मतलब ये होता है कि कभी-कभी आपको एलर्जी जो है कि ओस से हो सकता है, या जो है कि मौसम के कारण हो सकता है, या परागकण के कारण हो सकता है। तो ये सारी प्रक्रियाएँ जो है कि यानी कि कभी-कभी आप कभी किसी ऐसे क्षेत्र में चले गए, छींकना शुरू कर दिया आपने किसी कारण, तो हो सकता है कि आप उस वातावरण के प्रति या ठंड के प्रति, या हो सकता है कि वहाँ पे परागकण हो जिसके प्रति आपको एलर्जी हो सकती है। तो स्पेशली तो ये जो एलर्जी है ये श्वसन संबंधित वेदना पैदा कर सकता है किसी किसी व्यक्ति में, सब में ये नहीं कहा जा सकता। जो कभी-कभी चिकित्स चिरकालिक श्वसन विकार जैसे कि दमा, श्वसन शोथ आदि के रूप में ये विकसित होता है। यह बताया जा सकता है कि भारत में आयातित गेहूं के साथ आने वाले गाजर पार्थेनियम यानी घास, यानी कि जो गाजर घास है स्पेशली जिसे आप देख सकते हो, जैसे कि आपके सरस जब आप सरसों के पौधा जब उगाते हो तो उस समय आपको ये गाजर की पत्तियों के जैसे ये घास एक निकलती है, या पार्थेनियम जो घास होते हैं स्पेशली आपने देखा होगा, तो इनमें जो परागकण होते हैं ये एलर्जी के कारक होते हैं स्पेशली। अब यहाँ देख लेते हैं परागकण जो होते हैं पोषण से भरपूर होते हैं, इसमें ढेर सारे पोषण होते हैं। सारे परागकण एलर्जी कारक नहीं, कारक नहीं हो सकते। कुछ ऐसे परागकण होते हैं जैसे कि गेहूं का पार्थेनियम या गाजर घास वाला जो है उसका हो सकता है, या स्पेशली कुछ ही लोगों में, सब में ऐसा नहीं होता। लेकिन जो परागकण होते हैं वो पोषण से भरपूर होते हैं। हाल के वर्षों में आहार संपूरकों के रूप में परागकण की गोलियां भी ये मिलती हैं, आपको टैबलेट मिलेंगी। आप यहाँ देख सकते हैं कि ये पॉलन, बी पॉलन आप देख सकते हैं, ये टैबलेट के रूप में है। ये दवाइयाँ आपको मिल सकती हैं टैबलेट के रूप में स्पेशली। पश्चिमी जो देश हैं, हमारे भारत से पश्चिम साइड में जो देश हैं, भारी मात्रा में पराग उत्पाद गोलियों एवं सिरप के रूप में बाज़ारों में आपको देखने को मिल जाता है या उपलब्ध है, हम कह सकते हैं। पराग खपत का यह दावा है कि यह खिलाड़ी जो होते हैं, जो जैसे कि धावक जो गो जो दौड़ने वाले हो गए खिलाड़ी या दौड़ने वाले खिलाड़ी या घोड़े हो सकते हैं, जो भी हैं, जो ये सब स्पेशली उनके लिए ये सबसे फ़ायदेमंद ये परागकण की गोलियां हम कह सकते हैं कि हो सकती हैं।
स्पेशली अब देखेंगे कि जब परागकण एक बार झड़ते हैं तो अपनी जीवन क्षमता अंकुर अंकुरण यानी कि अंकुर जो क्षमता है खोने से पहले वर्तिकाग्र पर गिरते हैं। होता क्या है कि जब परागकण जब झड़ेंगे, जैसे कि स्पेशली आपने मक्का देखा होगा, जब आप मक्का देखोगे तो स्पेशली कुछ इस तरह का स्ट्रक्चर मक्के में देखने को मिलेगा। यहाँ पे पत्तियाँ होती हैं, अब इन पत्तियों में एक फ्रूट बना होता है और ऊपर आप देखोगे कुछ यूं तरह के ऐसे ऐसे फ्लावर जैसे स्ट्रक्चर देखने को मिलता है। तो इसमें परागकोश होते हैं, ये परागकोश इसमें स्पेशली होते हैं, इन्हीं में पॉलन ग्रेन होते हैं। तो ये झड़ेंगे तो मक्का के जो हेयर वाला जो होता है यही वर्तिका, वर्तिका होता है और ये वर्तिकाग्र इसी पे होगा, वर्तिकाग्र पे झड़ेंगे, वर्तिका के द्वारा जाके और एक जो ओव्यूल्स है उसे फ्यूजन करते हैं। तो ये ऊपर होते हैं, जब ये हवा चलेगा, जब हिले ढुलेंगे, जब पराग को जब फटेगा तो पॉलन ग्रेन आके नीचे झड़ जाते हैं, यानी कि ये झड़ते ही आके वर्तिकाग्र पे गिर जाते हैं अपना जो है कि अंकुरण अंकुर क्षमता खोने से पहले। जहाँ यदि आवश्यकता हुई तो निषेचन करते हैं। आपके विचार से परागकण में जीवन क्षमता कितने समय तक रह सकती है? आपका ये विचार जो है अपने विचार के माध्यम से कमेंट करके आप बता सकते हैं हमें। कौन सा परागकण कितने समय तक जीवन क्षम रहता है? बहुत विविधताएं पाई जाती हैं। बहुत हद तक यह विद्यमान तापमान एवं आर्द्रता पर निर्भर करता है कि उसका तापमान कैसा है। आपको पता है कि तापमान जो है कि ज़्यादा मिलने पर बहुत से जो जीव होते हैं या परागकण ही हो गए या कुछ भी हो गया वो नष्ट हो जाता है। तो उसका तापमान कितना है, आर्द्रता का मतलब जो नमी कितना है, इस पर निर्भर करता है। कुछ अनाजों जैसे कि धान गेहूं में परागकण अपनी जीवन क्षमता बहुत जल्दी तीस मिनट के अंदर ही खो देते हैं, जबकि गुलाबवत रोजेसी जो फैमिली के जो भी पौधे हैं या लेग्यूमिनेसी या सोलेनेसी आदि कुल के जो भी सदस्य के जो भी पौधे हैं उनमें परागकणों की जीवन क्षमता महीनों तक बनी रहती है। आपने शायद सुना होगा कि कृत्रिम गर्भाधान के बारे में मानव सहित बहुत से जानवरों के वीर्य शुक्राणु का भंडारण किया जाता है। ये कृत्रिम गर्भाधान आप समझ सकते हैं, इसको हम चैप्टर नंबर आपके जो है कि फोर में हम आपको बताएंगे स्पेशली इसके बारे में, कृत्रिम गर्भाधान के बारे में। बहुत से प्रजाति के परागकणों को द्रव नाइट्रोजन यानी कि लिक्विड नाइट्रोजन माइनस एक सौ छियानवे डिग्री सेल्सियस, यानी कि लिक्विड नाइट्रोजन बहुत ठंडा होता है, लिक्विड में होगा लेकिन बहुत ठंडा होगा स्पेशली, यानी कि माइनस में होता है, एक सौ छियानवे डिग्री सेल्सियस में कई वर्षों तक भंडारित करके रखना संभव है। इस प्रकार के भंडारित परागकण का प्रयोग बीज भंडार की भांति पराग भंडार यानी कि पराग बैंक भी के रूप में, या पराग बैंक भी है भाई जिसमें परागकण को रखा जाता है, के रूप में फसल प्रजनन कार्यक्रमों के लिए किया जा सकता है। अब अगला हमारा टॉपिक आता है स्पेशली स्त्री केसर यानी कि गुरु बीजाणुधानी। हमने पुंकेसर देखा यानी कि लघु बीजाणुधानी, अब इसमें दूसरा है स्त्री केसर यानी कि फीमेल वाला जो है गुरु बीजाणुधानी तथा भ्रूणीय भ्रूणकोश। तो स्पेशली वीडियो बहुत लंबी हो रही है। अब ये जो टॉपिक है आपका स्त्री केसर, गुरु बीजाणुधानी तथा भ्रूणकोश, इसको हम पार्ट टू वीडियो में स्टडी कराने का हम प्रयास करेंगे। तो आई होप आपको जितना टॉपिक हमने पढ़ाया चैप्टर नंबर टू का पार्ट वन वीडियो में आपको समझ में आया होगा। अगर कहीं भी डाउट रह गया हो तो आप कमेंट करके हमसे आप पूछ सकते हैं और हम कोशिश करेंगे आपके कमेंट का रिप्लाई देने के लिए। ऐसे ही चैप्टर वाइज वीडियो या टॉपिक वाइज भी वीडियो हमारे चैनल पे आते रहते हैं। पढ़ने के लिए हमारे इस साइंस अर्थ इंडिया चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को लाइक तो ज़रूर करें। आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।